हेलो एवरीवन, आज है 27 नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं RattanIndia Enterprises के बारे में। देखिए 77 78 रुपीस का शेयर है और पिछले एक महीने में देखा जाए तो बेहतरीन तेज़ी है। 50% तक शेयर ये दौड़ चुका है, 50 रुपये से बेहतरीन तेज़ी आई है। और ऐसा नहीं है कि जब तेज़ी आई तब मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो, जब 50 पे था तब भी मैंने वीडियो बनाया था, जब 60 पे था तब भी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया था। लेकिन आज जिस लेवल पर है भैया, बातचीत करना बनता है कि यहाँ से क्या चीज़ें हो सकती है। और अभी देखो न्यूज़ जो है, खबरों का जो बाज़ार है इस कंपनी में वो काफ़ी गर्म है और जो तेज़ी की वजह कहीं ना कहीं खबरें भी है, उसके अलावा ऑपरेटर भी है। देखिए अब वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखा जाए तो 77 78 रुपीज़ का शेयर है और अपने सबसे हाईएस्ट प्राइस पे ये पहुंच चुका है। और मैंने तब भी कहा था जब ये इस लेवल पे था, तब भी मैंने कहा था कि देखो अगर तोड़ देगा ना तो ब्रेकआउट हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि इससे पहले भी लंबे समय तक ये अटक रहा था पैंसठ रुपये के करीब, लेकिन जैसे ही वो लेवल इसने तोड़ा भाई साहब बेहतरीन तेज़ी यहाँ पर हमें देखने को मिली। और ये मैंने कहा भी था कि ब्रेकआउट की एक्सपेक्टेशन यहाँ पर होगी अगर ये इसको तोड़ देगा तो, और वो देखने को मिला भी है। और उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो भाई साहब वॉल्यूम्स भी है। यहाँ पर 2.5 करोड़ के शेयर्स ट्रेड होते नजर आए, वॉल्यूम्स के 2.5 करोड़ क्वांटिटी ट्रेड होती नजर आ रही है यहाँ पर। और जहाँ तक बात करें according to money control user 100% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी में अगर आप देखोगे तो भाई अब इनसाइडर्स की जो ट्रेडिंग थी वो अप्रैल में देखने को मिली थी, ठीक है, और उसके बाद नहीं देखने को मिली है। और जहाँ तक बात करें डिविडेंड्स वगैरह की तो भाई साहब देखो पे तो वो नहीं कर रहा है, लेकिन इनके नंबर्स जो हैं वो धीरे धीरे अगर आप देखोगे तो इम्प्रूव हुए हैं, पिछले दो क्वार्टरों में इम्प्रूव हुए हैं। प्रॉफिट वाइज भी देखो तो भैया इनके प्रॉफिट्स ख़राब नहीं है। हालांकि दिसंबर मार्च में बड़े लॉस किए ज़रूर थे, लेकिन जून और सितंबर में प्रॉफिटेबल कंपनी है और उम्मीद करेंगे कि भैया आगे भी इस तरीके से प्रॉफिट इनके बढ़ते हुए नज़र आए, ये उम्मीद ही कर सकते हैं। लेकिन देखो ओवरऑल अगर मैं इस कंपनी को लेकर देखूं तो मुझे उतना ज़्यादा मतलब नेगेटिव फील नहीं हो रहा है। हालांकि ये ज़रूर यहाँ पर रहेगा कि शॉर्ट टर्म के लिए अप्स एंड डाउन ज़रूर होगा। RattanIndia Enterprises की बात करी जाए तो भाई साहब इसका जो पी रेशियो है वो 71 पे आ चुका है, सेक्टर पी 21, मतलब भैया महंगा तो हो चुका है, यहाँ से काफ़ी महंगा हो चुका है। लेकिन देखते हैं कि इनके प्रॉफिट्स लगातार बढ़ते हैं कि नहीं, रेवेन्यू लगातार इनके बढ़ते हैं कि नहीं, क्योंकि अगर बात करी जाए फाइनेंशियल्स को लेकर तो डेफिनेटली पिछले दो क्वार्टर में इनके फाइनेंशियल अच्छे ज़रूर हुए हैं, वरना उससे पहले भाई साहब ख़राब ही थे, उससे पहले ख़राब ही थे। अगर आप इनके रेवेन्यू देखो तो 2021 में 1 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे, 1 करोड़ भी कई बार नहीं होता था।
और प्रॉफिट तो था ही नहीं, लॉस में ही थी कंपनी। लेकिन जो इसकी किस्मत पलटी है वो मार्च 2022 के बाद पलटी है। कंपनी अलग अलग सेक्टर्स में बिलोंग करती है, ई कॉमर्स का भी इनका बिजनेस है, ऑटोमोबाइल भैया गाड़ी भी बना रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वगैरह बना रही है ये, ठीक है, तो ऑटोमोबाइल का भी इनका बिजनेस है। इसके अलावा ड्रोन्स वगैरह की बात करें तो वहाँ पर भी ये कंपनी है। तो अब तक देखो, अब पहले नंबर्स ख़राब थे, अभी इंक्रीज़ हो रहे हैं जो कि अच्छी बात है, लेकिन देखना होगा कि नंबर्स लगातार इंक्रीज़ होते भी है कि नहीं, या फिर पता चला कि एक दो क्वार्टर में बढ़ गया वापस लॉस कर दिया, तो वो चीज़ भी पॉसिबल है। जहाँ तक होल्डिंग को लेकर देखा जाए तो प्रमोटर के पास 74.86% की होल्डिंग है और म्यूचुअल फंड के पास 0.04% की छोटी सी होल्डिंग है। यहाँ पर डोमेस्टिक के पास कुछ भी नहीं है, 9.40% एफ आई लेकर बैठे हुए हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर 15.70% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 9.42% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं, बाकी की 6.28% है अदर पार्टीज़ के पास। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करने जाऊँ RattanIndia Enterprises की, कंपनी जिस सेक्टर में है ना, मुझे वो सेक्टर अच्छा लगता है, चाहे वो ड्रोन का सेक्टर हो, चाहे वो सेक्टर हो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का सेक्टर हो, मुझे दोनों सेक्टर पसंद आते हैं। हालांकि ये भी देखना होगा कि दोनों ही सेक्टर आने वाले टाइम में बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होने वाले हैं और बहुत ज़्यादा पैसा भी स्पेंड करना पड़ेगा इन सबको इन सारी सिचुएशन में। तो कंपटीशन से कैसे ये लोग टिक पाते हैं वो भी देखना इंटरेस्टिंग होगा। और मेरे हिसाब से दिक्कत में डेफिनेटली उतनी ज़्यादा नहीं रहनी चाहिए, प्रॉफिटेबल कंपनी है, अगर इसी तरीके से प्रॉफिट करती रहेगी अच्छी बात है। इवन इनका जो ई कॉमर्स का भी जो बिजनेस है वो भी उतना बुरा मुझे नहीं लगता है, ये मेरा मानना है। बाकी मर्जी आपकी है। ब्रेकआउट ज़रूर हुआ है, लेकिन याद रखिएगा जब भी कोई शेयर बहुत कम टाइम में बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ता है, पचास रुपये से या अस्सी के करीब पहुंचने वाला है, तो भाई साहब बीच में एक करेक्शन आएगा। और जब भी यहाँ पर डिप आया है तो वो दो तीन रुपये का डिप नहीं होता है, वो हमेशा दस बारह तेरह रुपये का डिप होता ज़रूर है, तो उसके बारे में भी ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास है तो बने रहिए, लॉन्ग टर्म का आपका आउटलुक होना चाहिए। शॉर्ट टर्म की जिनकी मैं बात करने जाऊँ, मतलब जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, थोड़ा सा महंगा तो है ये, लेकिन फिर भी ऑपरेटर बहुत ज़्यादा एक्टिव यहाँ पर हो चुके हैं, तो डिपेंड यहाँ से ऑपरेटर पर ही करेगा, क्योंकि जो तेज़ी यहाँ पर बनी थी साठ रुपये से लेकर जो बड़ी तेज़ी देखने को मिली थी, उसकी वजह एक ब्रेकआउट भी था, लेकिन एक अपडेट भी थी और वो थी न्यूज़ की खबर थी, लेकिन वो उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं थी भाई साहब, ठीक है। इनका जो ई कॉमर्स का बिजनेस है उसमें उसमें इन्होंने विंटर वेयर लॉन्च करे थे, तो ये कोई उतनी बड़ी खबर नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी भैया तेज़ी आ गई, जो कि थोड़ा सा शॉकिंग ज़रूर है, हालांकि ब्रेकआउट ही था जिसके चलते तेज़ी आई। यहाँ से करेक्शन मुझे लगता है कि एक्सपेक्टेड होने चाहिए, क्योंकि वैल्यूएशन के हिसाब से देखो तो ये महंगा तो बन चुका है, लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ कि लॉन्ग टर्म का आउटलुक इनका अच्छा हो सकता है, तो नज़र रखें इसके ऊपर। और अभी के लिए मेरे हिसाब से फ्रेश एंट्री के लिए मैं इसको अवॉइड करूँगा, लेकिन हाँ है तो रख सकते हो। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हो तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स है यहाँ पर, जिनमें से एक ये है कि भैया आप यहाँ पर आसानी से ब्लू चिप स्टॉक्स को ढूंढ सकते हैं, डेट फ्री स्टॉक्स को ढूंढ सकते हैं, कौन सा शेयर अच्छा खासा डिविडेंड पे कर रहा है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक्स को भी आप यहाँ पर चुन सकते हो, मतलब, मतलब ढूंढ सकते हो आराम से, और आपको ट्रेंडिंग न्यूज़ वगैरह भी यहाँ से मिल जाएगी। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फ़ायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और RattanIndia Enterprises के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.